मेरी कुछ सब्सक्राइबर इस तरीके का क्वेरीज करती हैं कि बच्चे को गोरा कैसे किया जा सकता है। ओवरऑल एक क्वेश्चन साथ में ये भी पूछा जाता है कि हमें अपनी pregnancy के दौरान कौन-कौन सी वो जो चीज़ें होती हैं वो बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए, क्योंकि अगर वो चीज़ें हमने pregnancy के किसी भी महीने में खा ली तो जो बच्चा होगा वो काला होगा, ना कि बच्चा अपने माँ या फिर पापा के कलर पे जाएगा, वो बिल्कुल काला हो जाएगा, जिससे उन्हें बुरा लगेगा या फिर जो भी चीज़ें हैं। या ये कही जाती है कि हमारे समाज के अंदर जो गोरे बच्चे होते हैं उनको लोग ज़्यादा तारीफ़ करते हैं, वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं सबको। जो काले बच्चे होते हैं वो अच्छे नहीं लगते हैं उतना, और ठीक है जो भी है, क्योंकि कलर जो डिसाइड करना होता है ये आयुर्वेद साइंस इस चीज़ को मानता है कि कलर डिपेंड करता है pregnancy के अंदर हम कौन-कौन सी चीज़ें खा रहे हैं उस पर। मेरी सब्सक्राइबर इस तरीके के भी कमेंट्स करती है कि pregnancy के दौरान आयरन की जो गोलियां होती है वो, या साथ में अनार हो गया, या फिर जामुन ले सकते हैं या चाय ले सकते हैं, ये चार फूड आइटम खाने से क्या बच्चा काला हो जाता है? इसका एक्सपीरियंस मेरी सब्सक्राइबर को क्या हुआ है जिनकी ऑलरेडी डिलीवरी हो चुकी है, मैंने कैसा एक्सपीरियंस किया था। जैसे कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बता दूं कि मेरा जो बच्चा है वो मुझसे भी कलर में गोरा हुआ है, अपने पापा से भी गोरा हुआ है। तो ऐसी कौन सी चीज़ें जो होती हैं वो मैंने pregnancy में खाई थी, और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो pregnancy में मैंने बिल्कुल नहीं खाई थी जिससे बच्चा गोरा पैदा हुआ। तो चलिए गई सारे डाउट को क्लियर करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। यहाँ हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे खान पान के ऊपर बात करते हैं। pregnancy में हमें वही चीज़ें खानी चाहिए जिससे सही मात्रा में पौष्टिक मिले, बच्चे तक जो पहुँचे, जो उसके हेल्थ के लिए ज़्यादा अच्छा होता है। बहुत सारे लोग होते हैं जो बच्चों के कलर के गोरा या काला के ऊपर भेदभाव करते हैं। अगर मैं मेरी बात बताऊं तो मैं इस चीज़ पे बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखती हूँ। बच्चे के ऊपर कलर के ऊपर भेदभाव करना ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। लेकिन हाँ, मैं अंदर से ज़रूर चाहती थी मेरी pregnancy के दौरान मेरा बच्चा बिल्कुल हेल्दी और स्वस्थ हो, जिससे वो किसी भी फील्ड में जाए, हर फील्ड में वो सक्सेस करेगा, चाहे वो कोई भी काम करना चाहे। कहने का मतलब ओवरऑल हेल्दी बेबी हमारा सबसे बड़ा फोकस होना चाहिए। लेकिन जो जिस हिसाब से इस वीडियो को मैंने बनाया है जिस टॉपिक पे, उसे एक बार जान लेते हैं। आयरन की गोलियां खाना हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है।
आयरन के साइड इफ़ेक्ट ये होते हैं कि जब आप आयरन की गोलियां खाती हैं तो आपको ऐसा लगेगा जब आप पोटी जाएंगी तो वो काले कलर का हो रहा है, तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आयरन की गोलियां खाने से ये चीज़ सभी के साथ होता है और ये बिल्कुल नॉर्मल है। pregnancy के दौरान आपके डॉक्टर 90 आयरन की गोलियां बोल रहे हैं, आप 90 खाइए। अगर वो 120 या 110 बोले, वो जितनी मात्रा आपको बोल रहे हैं उतनी मात्रा आप ज़रूर खाइए। आयरन की गोलियों को कभी भी आप स्किप मत कीजिए, नहीं तो बच्चे के बहुत सारे बॉडी पार्ट होते हैं जिसके लिए हमें आयरन और कैल्शियम चाहिए होता है, तो इसलिए पूर्ण मात्रा में आयरन कैल्शियम का इस्तेमाल कीजिए। दूसरा है अनार। अनार का जूस, इसे लेकर बहुत सारी बातें बनाई जाती है कि बच्चा काला होता है, जबकि ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अनार का जूस अगर आप pregnancy में लेती हैं तो आपके शरीर में कभी भी खून की कमी नहीं होगी, कभी भी हीमोग्लोबिन में कमी नहीं आएगी और आपकी डिलीवरी नॉर्मल डिलीवरी होती है अगर आप जूस का इस्तेमाल करती हैं pregnancy में। अब हम तीसरा जो है जामुन के ऊपर बात करते हैं। जामुन खाना ये सीजनल फ्रूट है। सीजनल फ्रूट जितने भी होते हैं बहुत हेल्दी होते हैं और जामुन खाने से बच्चा कभी भी काला नहीं होता है, तो आप इस चीज़ से बिल्कुल भी नहीं डरिए। अब हम बात करते हैं चौथा पॉइंट, चाय से रिलेटेड। देखिए, चाय पीने से ये चीज़ें देखी गई है, ऐसा सर्वे के हिसाब से पाया गया है कि बच्चे का वज़न कम होता है, बच्चा काला नहीं होता है, बच्चा बिल्कुल स्वस्थ होता है। और अगर आप भी अंदर से इच्छा रखती हैं कि आपका बच्चा स्वस्थ हो और गोरा हो, तो pregnancy के दौरान दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें, दही, पनीर वगैरह ये सब डाइट में लीजिए। और विटामिन सी अगर कह सकते हैं, अभी के टाइम में तो बहुत आसानी से आपको ऑरेंज मिल रहा है, ऑरेंज को अपने डाइट में शामिल कीजिए। I think guys, इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है, then मुझे नीचे कमेंट कीजिए। Thanks for watching. तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।